हिंद फ्रेंड, Job Search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में आप बात करने वाले हैं Ministry of Aviation department की एक बड़ी कंपनी की वैकेंसीज के बारे में, जिसमें 4000 से ज़्यादा पदों पर वैकेंसीज आउट की गई हैं। मुंबई, हिंडौन, गाजियाबाद एंड गोरखपुर स्टेशन ये पे आपकी ये वैकेंसीज रहने वाली हैं। जो भी कैंडिडेट हैं जिन पे काफ़ी सालों से जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, एज ओवर हो चुकी है और आपके पास कोई भी आपकी जॉब नहीं है, तो उनके लिए बहुत ही शानदार पहला Notification आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो कि हिंडौन गाजियाबाद की तरफ से रहने वाला है। उसमें अच्छी खासी पोस्ट आपकी रहने वाली है। मैं आपको बता दूं, Ministry of Aviation department के अंडर की लिमिटेड कंपनी है जिसमें ये वैकेंसी जारी की गई है। कोई भी फर्जी Notification नहीं है। आजकल फर्जी Notification बहुत घूम रहे हैं, जिसमें आपको पहले पैसे लिए जाएंगे और उसके बाद में कोई भी जॉब नहीं दी जाएगी। ऐसे जो भी आपकी वैकेंसीज या किसी भी को जो भी आपको दिलाने के लिए बोलता है उसके चक्कर में न आए, पैसे आपके चले जाएंगे। या आप जाके डायरेक्ट आप वॉक इन इंटरव्यू, मतलब इंटरव्यू बेस पर आपका सिलेक्शन होगा, जिसमें एग्जाम होगी, फिजिकल होगा और आपका सिलेक्शन किया जाएगा, जिसमें सब कुछ आपको क्लियर दिया हुआ है। जो भी आपकी वैकेंसीज होंगी पहले 3 साल के टर्म कंडीशन बेसिस पर रहेंगी, जिसमें अच्छा खासा पेमेंट आपको मिलेगा। 3 साल में आपकी इतनी जानकारी आराम से हो जाती है। नेक्स्ट 3 साल के लिए या आप जो भी परमानेंट वैकेंसी इसमें निकलती हैं उनमें आराम से आप ज्वाइनिंग कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट है जिनकी फाइनेंशियली इफेक्टेड है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, जिनके कैंडिडेट काफ़ी सालों से जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो कि जो बार बार में एग्जाम दे पाते हैं जिसमें सिलेक्शन नहीं हो पा रहा, बहुत कम मार्क्स बन रहे हैं, इसलिए आपके लिए बहुत ही शानदार ये पोस्ट रहने वाली है, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के अनुसार सभी लीव, ड्यूटी और साथ में ही आपको पेमेंट भी अच्छा खासा इसमें आपको मिलने वाला है। तो इन पोस्टों के लिए कोई भी कैंडिडेट न चुकें, पूरा वीडियो ध्यान से देखें, उसके बाद में ही डिसाइड करें कि आपको जाना है कि या नहीं जाना है। तो आप देख सकते हैं पहली पोस्ट ये जो आउट की गई है, डिप्टी मैनेजर, डिप्टी अफसर, जूनियर अफसर टेक्निकल, जून-, जूनियर अफसर कस्टमर सर्विस के लिए 8 पोस्ट हैं, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए 23 post, junior customer service executive 23 post, ramp service executive के लिए 14 पोस्ट हैं, यूनिटी रैंप ड्राइवर के लिए आपकी 14 पोस्ट है, हैंडीमैन के लिए आपकी 62 पोस्ट है, हैंडी वुमेन के लिए भी अलग से आपकी 4 पोस्ट हैं, फीमेल कैंडिडेट के लिए अलग से इसमें 4 पोस्ट रखी गई हैं। ये आप देख सकते हैं ए आई एयरपोर्ट सर्विस लिमिटेड, ये आपकी जो वैकेंसीज हैं इसमें आप साफ देख सकते हैं फिस fix term condition basis तीन थ्री इयर्स के लिए आपको रखा जाएगा, जिसमें आपको बता चुका हूं कि 3 साल में आपकी इतनी आराम से जानकारी हो जाएगी कि आप आगे की जॉब के लिए परफेक्ट हो सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनके पास भी।
आप वीडियो को बहुत ही शानदार मौका है, आप इसमें कोई भी चूकना नहीं है। यदि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप जा सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ए आई एयरपोर्ट सर्विस जो है Ministry of Aviation department के अंडर की आप जो भी कंपनी है जो कि ग्राउंड हैंडलिंग करती है जो भी आपके एयरपोर्ट को, जिसमें आप ramp, passenger, baggage, cargo handling, cabin cleaning, इन सभी पे पूरा काम करती है। टोटल 82 एयरपोर्ट्स इसके अंडर में है और जिसमें फॉरेन के जो भी आपके एयरपोर्ट्स भी इसमें आते हैं। ये आप देख सकते हैं जो कि आपका पूरा कंप्लीट जो Notification दिए गए उसमें डिप्टी पैसेंजर के लिए जो क्या है ग्रेजुएशन और थ्री ईयर का 16 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, लेकिन इनके लिए आप एलिजिबल नहीं है। तो आप जो पोस्ट है नीचे की जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ उनके लिए दसवीं पास वाले सभी कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। इसमें पैंतालीस हज़ार आपको मिलेगा। अपर एज पचपन ईयर रखी गई है, पचपन ईयर बहुत ज़्यादा एज होती है। उसके बाद में आप देख सकते हैं नेक्स्ट आपकी जो पोस्ट डिप्टी अफसर पैसेंजर के लिए बत्तीस हज़ार पेमेंट मिलेगा और इसमें ग्रेजुएशन और बारह साल का एक्सपीरियंस पचास साल। इसी प्रकार से नीचे चलते हैं जो कि आपके दसवीं बेस की जो पोस्ट है उनके लिए जो कि आपके बहुत ही शानदार पोस्ट रखी गई है। रैंप सर्विस एजुकेटिव है, इसमें थ्री ईयर का डिप्लोमा मांगा गया है जिसमें सत्ताईस हज़ार चार सौ पचास रुपये, अट्ठाईस साल एज और आपकी अट्ठाईस साल के बाद में S C S T O B C है तो आप नियम अनुसार छूट मिल जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं रैंप ड्राइवर के लिए जो पोस्ट है इसमें आपका एच एम ई लाइसेंस होना चाहिए, दसवीं पास होना चाहिए, चौबीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये आपको मिल रहे हैं और अट्ठाईस साल लास्ट एज रखी गई है और तीन साल की ओबीसी को छूट, एस सी एस टी को पाँच साल की यहाँ पे छूट मिल जाएगी। तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे अच्छा हो सकता है। और इसमें हैंडीमैन और हैंडी वुमेन के लिए दसवीं पास ओनली मांगा गया है। इन जो भी आपका रीड करनी आनी चाहिए, इंग्लिश रीड करनी आनी चाहिए, हिंदी लोकल लैंग्वेज है, आराम से आप बोल पाएंगे। बाईस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये मिलेगा और इसमें आपको दो भी कैंडिडेट हैं, अट्ठाईस साल आपकी एज रखी गई है। इसके साथ साथ आपको क्या क्या मिलेगा वो भी आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं जिसमें साफ दिया गया है casual leave, sick leave, eligible E P F O, E C S O, आप ये सभी एलिजिबल आपकी रहने वाली हैं। और जो भी नाइट अलाउंस, अदर आप एक्स्ट्रा ड्यूटी अलाउंस, ये सभी इसमें आपके एलिजिबल रहने वाले हैं। तो आप कैंडिडेट के पास अच्छा खासा अमाउंट आपके हाथ में आ सकता है यदि आप इस वैकेंसी को ज्वाइन करते हैं। एप्लीकेशन अप्लाई की बात करें तो इसमें बारह जुलाई लास्ट डेट आपकी रखी गई है। स्पीड पोस्ट के माध्यम से जल्द से जल्द सभी डॉक्यूमेंट फिलअप करके जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आपको इस एड्रेस पे सेंड करना होगा। दिल्ली के इस एड्रेस पे आपको सेंड करना होगा। एप्लीकेशन पोस्ट का नाम लिखना होगा और उसके आगे आपको लिखना होगा A I A S S L आपको जरूर लिखना होगा। और आपको शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा जो भी आपको वेन्यू दिया गया है उस पर। और जो भी डिमांड ड्राफ्ट आपका पाँच सौ रुपये का आपका लगने वाला है, D D demand draft A I airport service limited Mumbai के नाम पे आपका रहने वाला है। जो भी ऑनलाइन फीस आपकी करवाई जाती है बहुत सारी फ्रॉड कंपनियों के द्वारा, ऐसा इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। एस सी एस टी को आपको छूट दी गई है, सर्विसमैन को छूट दी गई है, और भी जो भी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए ही एप्लीकेशन फ़ी का रखा गया है, जो कि डी डिमांड ड्राफ्ट आपका बनेगा, डिमांड ड्राफ्ट आपको सेंड करना है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको नीचे दिया गया है। ये एप्लीकेशन फॉर्म भरकर 12 जुलाई तक जल्द से जल्द इस फॉर्म को सेंड कर सकते हैं, जो कि हिंडियन गाजियाबाद के नाम पे आपका रहने वाला है। ये एड्रेस आपको दिया हुआ है, यही लिफाफे पर आपको लिखना है, फोटो चिपकाना है और इसमें कोई सिग्नेचर करने की जरूरत नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म नॉर्मल सा है। ये एप्लीकेशन फॉर्म हमारे टेलीग्राम ग्रुप से आप देख पाएंगे। जल्द से जल्द इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ चलते हैं। सेम प्रोसेस सब में रहेगा, इसलिए सभी को बस वैकेंसी वैकेंसी आपको अभी आगे बताने वाला हूं। बाकी की आपको कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो आपको टेलीग्राम पर आप मुझे पर्सनल मैसेज करके पूछ सकते हैं। दूसरी वैकेंसी मुंबई की तरफ से है। ये वैकेंसीज आप देख सकते हैं। आपको क्वालिफिकेशन मैं आपको बता चुका हूँ, सभी के अलग अलग क्वालिफिकेशन आप Notification में देख पाएंगे। पूरा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए आप देख सकते हैं। रेप, रैंप एजुकेटिव की 406 पोस्ट हैं। आप रैंप ड्राइवर के लिए तीन दो सौ तिरसठ पोस्ट हैं मुंबई की तरफ से। हैंडीमैन के लिए आपकी देख सकते हैं मेल कैंडिडेट के लिए 2216 पोस्ट आपकी रखी गई हैं। यूनिटी एजेंट के लिए 22 पोस्ट रखी गई हैं। इनका 16 तारीख को आपका इंटरव्यू रहने वाला है और इन पोस्ट का लिए 14 तारीख का और इन पोस्ट के लिए 12 और 13 तारीख का एड जो आपको एड्रेस दे रखा है, इस एड्रेस पर डायरेक्ट आपको जो भी एप्लीकेशन फॉर्म भरकर सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल फोटोकॉपी कराकर तो पाँच सौ रुपये का डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनाकर, डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनाकर पाँच सौ रुपये का ओबीसी और जनरल कैंडिडेट को, एससी एसटी को कोई भी डिमांड ड्राफ्ट नहीं बनाना है। और इस एड्रेस पर आपको पहुंचना है। ये एड्रेस मुंबई का एड्रेस है, यहाँ पे आपको पहुंचना है। यहाँ पे 12 तारीख से जिस भी ट्रेड के लिए आपको जाना है उसके लिए आपकी देख सकते हैं 14 और 15 तारीख को इन दो ट्रेड के लिए, 16 आप जो भी कैंडिडेट है 16 तारीख के लिए आपका हैंडीमैन और एजेंट का है। इसमें बहुत ही बड़ी पोस्ट पे ये वैकेंसी जारी की गई है और अच्छा खासा पेमेंट आपको दिखाई देता हूँ। लास्ट की वैकेंसी में चलते हैं। पेमेंट इसमें क्या रहने वाला है, पेमेंट आपको सबसे पहले ज़रूरी है कि पेमेंट कितना आपको देने वाले हैं। तो आप जो भी चलते हैं नीचे, जो कि हैंडीमैन की पोस्ट है सबसे दस लो पोस्ट हैं, जिसमें 10वीं पास वाले कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हैंडीमैन के लिए बाईस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये पेमेंट रहेगा। 10वीं पास वाले आप जो भी कैंडिडेट हैं इसके लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। लोकल लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज का नॉलेज आपको होना चाहिए। 28 साल एज आपकी रखी गई है। वही हैंडीमैन वोमेन मेल के लिए 2200 पोस्ट, जिसमें 10वीं पास और 22,000 पेमेंट रहेगा। पेमेंट के साथ आपको E P F O, E S I C, casual leave, sick leave, extra.
अट्ठाईस साल तक के कैंडिडेट जनरल के और ओबीसी एससी एसटी हैं तो पाँच साल की इसमें छूट मिल जाएगी। तो आपके लिए बहुत ही शानदार मौका है। नेक्स्ट पे आपको दिखा देता हूँ जो इलाहाबाद की तरफ से और गोरखपुर की तरफ से वैकेंसीज आउट की गई हैं। ये नेक्स्ट पोस्ट आपकी जो गोरखपुर और इलाहाबाद के लिए रहने वाली है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सी पोस्ट आपके लिए जो भी है डेट आपकी दी गई है। इस डेट को आपको इंटरव्यू बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, डायरेक्ट आपको जाना है। और जो भी इलाहाबाद गोरखपुर और ये वेन्यू दे रखा है यूपी में आपको पहुंचना है, देख सकते हैं ये एड्रेस पे आपको पहुंचकर आपको जो भी कैंडिडेट है इंटरव्यू आपको देना है, जो भी डेट है। और हैंडीमैन के लिए देख सकते हैं इलाहाबाद के लिए पाँच पोस्ट हैं, हैंडी वुमेन के लिए बारह पोस्ट हैं, गोरखपुर के लिए हैंडीमैन की तीन पोस्ट हैं, हैंडी वुमेन के लिए बारह पोस्ट हैं। डेट आपकी बारह तारीख को रहेगी और तेरह तारीख को रहेगी। और ड्राइवर के लिए जो आपको जाना है तो आपको ग्यारह तारीख के जा सकते हैं, जो कि इलाहाबाद और जो भी आपकी पोस्ट गोरखपुर के लिए रहने वाली है। तो ये एड्रेस आपको दिया गया है। इसमें जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है ये पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। आपको मैं बता दूं तीन साल के फिक्स टर्म कंडीशन बेसिस पर आपको रखा जाएगा। जो भी अमाउंट जो भी कैंडिडेट हैं इस वैकेंसीज के लिए जाना चाहते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म जैसे कि हिंडोन वाला आपको ऑफलाइन आपको भेजना है तो उसके लिए आपको टेलीग्राम पर आपकी Notification देख पाएंगे, डाउनलोड कर पाएंगे। जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए बहुत ही शानदार मौका है। इस वैकेंसीज में आप जा सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। जो भी काफ़ी कैंडिडेट परेशान है, बहुत जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए बहुत ही शानदार मौका है। एयरपोर्ट में आपको एक बार घुस गए तो उसके बाद में तीन साल में आराम से इतनी पहचान बना लेते हैं कि आप अगली वैकेंसीज के लिए चयन आराम से कर सकेंगे। और जो इसमें परमानेंट वैकेंसीज हैं आती हैं उनके लिए भी आपका सिलेक्शन किया जा सकता है। इसमें आपका Notification पढ़ेंगे तो उसमें दिया हुआ भी है कि नेक्स्ट जो वैकेंसी मतलब जब आप नेक्स्ट वैकेंसी निकलेंगी तो उनके लिए सर्विसेबल या मतलब जो भी आप ठीक होंगे तो आपको लिया जाएगा। इससे संबंधित अदर कोई क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।